बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जो टॉपिक है वो है रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए, ठीक है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि सब जो रेप्लिकेशन होती है वो है सेमी कंजर्वेटिव, ठीक है। सेमी कंजर्वेटिव मॉडल का क्या मतलब है? अगर हमारे पास दो, हमारे पास एक स्ट्रैंड है जो मैंने ब्लू से ये बनाया, ठीक है, इससे मैंने इसकी रेप्लिकेशन की और दो नए स्ट्रैंड बनाए, तो एक जो नए, दो नए स्ट्रैंड बनेंगे उनमें एक उसका नया पार्ट होगा और एक वो पुराना पार्ट होगा उस पुराने वाले स्ट्रैंड का। इसी तरह इसमें एक पुराना एक नया पार्ट होगा, ठीक है। इसे कहते हैं सेमी कंजर्वेटिव मॉडल, मतलब आधा जो है वो पुराना मौजूद था और आधा जो है स्ट्रैंड वो नया बना, ठीक है। अब हमारे पास जो इसकी डीएनए की रेप्लिकेशन होती है वो हमारे पास तीन स्टेप में होते हैं। सबसे पहला होता है इनिशिएशन। अब इनिशिएशन की क्या मुराद है? अगर हमारे पास हमारे पास इस तरह का एक मॉडल है, ठीक है, डीएनए का, इसको अगर मैंने रेप्लिकेशन करनी है, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको इस तरह से ओपन करता हूँ, ठीक है। यहाँ हमारे पास होती हैं प्रोटीन होती हैं जिसे कहते हैं प्री प्राइमिंग कम्प्लेक्स, वो क्या करती हैं, इसको यहाँ से ओपन करती हैं। तो सबसे पहले मैंने इसको ओपन किया तो हमारे पास कुछ इस तरह से शक्ल बन जाएगी। पहले हमारे पास इस तरह से था, ठीक है, इसमें मेरी शक्ल पे नहीं, इस पे नहीं जाना आपने। जब इसको यहाँ से मैं ओपन करता हूँ तो कुछ इस तरह से इसकी शक्ल बन जाती है। इससे मैं बनाता हूँ ताकि सही क्लियर आपको नज़र आए, ठीक है। ये हमने दरमियान से इस पार्ट को ना यहाँ से खोल लिया, ठीक है। सबसे पहले हमने इसको खोल लिया और यहाँ पे जो हमारे पास आई प्रोटीन वो प्री प्राइमिंग कम्प्लेक्स होते हैं प्रोटीन, ठीक है। अब जब हमारे पास ये ओपन हो जाता है, ठीक है, तो हमारे पास ये हमें क्या, हमें पता है कि ये हमारे पास होता है थ्री टू फाइव एंड, क्या होता है थ्री टू फाइव एंड। अगर ऊपर वाला थ्री टू फाइव इस डायरेक्शन में है तो नीचे वाला थ्री टू फाइव इस डायरेक्शन में होगा। ये आपने बात याद रखनी है, अगर आपको पहले नहीं पता तो एक अगर स्ट्रैंड को जा रहा है ना डीएनए के ऐसे नीचे थ्री टू फाइव एंड में, तो दूसरा स्ट्रैंड जो है, समझ आ रही है, दूसरा स्ट्रैंड जो है वो जाएगा थ्री टू फाइव डायरेक्शन में इस तरह, ठीक है। मतलब ये आपस में क्या होते हैं, एंटी पैरेलल होते हैं, ठीक है। अब ये अगर थ्री टू फाइव इस डायरेक्शन में तो थ्री, तो ये स्ट्रैंड जो होगा वो थ्री टू फाइव डायरेक्शन में इस तरह होगा, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे समझनी बहुत ज़रूरी है कि जो हमारे पास डीएनए के थ्री एंड होता है ना, उसमें होता है ओ एच ग्रुप, क्या होता है, ओ एच ग्रुप लगा होता है, और जो इसका फाइव एंड होता है ना, फाइव एंड, उस पर लगा होता है फास्फेट ग्रुप पी ओ फोर, ठीक है। अब इसका क्या मकसद है, आगे इस बात की इंपॉर्टेंस आएगी। अच्छा, जब हमने इसको ओपन कर लिया तो हमारे पास यहाँ पे जो है ना इनिशिएशन होने से पहले जब इस स्ट्रैंड को मैं मैं कहता हूँ कि यहाँ पे जब मैंने थ्री टू फाइव एंड एक ओपन कर लिया इसको, तो थ्री टू फाइव एंड ये डायरेक्शन होगी और नीचे वाले स्ट्रैंड की थ्री टू फाइव डायरेक्शन ये होगी। यहाँ हमारे पास जो होता है ना, इसको मज़ीद अगर मैंने ओपन करना है, ठीक है, ये इतना छोटा सा ओपन है, इसको मज़ीद जब ओपन, शुरू में तो ओपन कौन करता है, प्री प्राइमरी कम्प्लेक्स, तो इसमें होती है एक इंजाइम होता है जिसे कहते हैं हेलिकेज। हेलिकेज एंजाइम क्या कहते हैं, यहाँ इस तरह से चलता है और इस स्टैंड को ना यहाँ से दोनों डायरेक्शन में बाई डायरेक्शनली ओपन करता रहता है। ये देखें, अगर हमारे पास ये डीएनए है तो यहाँ पे डीएनए हेलिकेज इसको बाई डायरेक्शन ओपन करेगा, इधर भी चलता जाएगा और इधर भी चलता जाएगा, इस तरह ओपन होता जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये हमने इस तरह समझ लिया। जब हमारे पास ये ओपन हो जाता है, फिर हमारे पास जो है ना इनिशिएशन में हमारे पास यहाँ पे इंजाइम होता है डीएनए, जो मेन काम करते हैं हमारे पास इंजाइम वो है डीएनए पॉलीमरेज थ्री। कौन सा डीएनए पॉलीमरेज थ्री, ठीक है। ये क्या करता है, यहाँ पे हमारे पास जो है ना यहाँ पे इसकी बॉन्डिंग करता है। लेकिन एक बात समझने कि जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है वो यहाँ इसकी सेंसिस नहीं कर सकता, उसको इसकी सेंसिस करने के लिए एक प्राइमर की ज़रूरत होती है, एक प्राइमर की ज़रूरत होती है। मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारे पास अगर है ना स्टैंड, तो स्टैंड में हमारा न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस हो गए कुछ, ठीक है, ऐसे ऐसे करके। नीचे वाले स्टैंड में भी इसी तरह कोई ना कोई न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होगा, ठीक है। अब अब जो होता है ना हमारे पास डीएनए पॉलीमरेज, उसने इस न्यूक्लियोटाइड अगर यहाँ पे है साइटोसिन तो नीचे लगा देगा यूरासिल, क्योंकि आरएनए हमने सॉरी यहाँ पे साइटोसिन है तो नीचे थायमिन बनेगा, अगर यहाँ पे जी है तो नीचे सी बनेगा, अगर यहाँ पे सी है तो नीचे जी बनेगा, ठीक है। ये तो हमें पता है ना कि जी जब होगी उसके कंप्लीमेंट में सी आएगी, जहाँ हमारे पास ए होगा उसके कंप्लीमेंट में टी आएगा। एट जी सी से आपने याद करना है। अगर ये हमारे पास स्टैंड है, यहाँ पे हम हमने डीएनए पॉलीमरेज थ्री को लेके आना है और उसने एक नया यहाँ पे स्टैंड बनाना है, ठीक है। अब उसने नया स्टैंड इस डायरेक्शन में बनाना है, क्या इस डायरेक्शन में। देखो उसने रीड किया, मतलब उसने देखा कि three to five end direction में उसने रीड किया और नीचे जो स्टैंड नया बनाया ना वो इसका कंप्लीमेंट होना है, तो वो अगर ये थ्री टू फाइव एंड है तो वो थ्री टू फाइव एंड इस तरह होगा, क्योंकि कंप्लीमेंट हमेशा जब भी कोई चीज़ बनती है ना, डीएनए से आरएनए बने या डीएनए से डीएनए को कोई स्टैंड बने, वो कंप्लीमेंट होगा। मतलब ये हमारे पास होगा थ्री टू फाइव एंड, तो नया जो होगा वो थ्री टू फाइव एंड इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर है थायामीन तो यहाँ पे हमारे पास होना चाहिए जी होना चाहिए, यहाँ पे हमारे जी है तो यहाँ पे हमारे पास सी होना चाहिए, यहाँ पे अगर सी है तो यहाँ पे जी होना चाहिए, ये हमारे पास सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। लेकिन एक मसला है कि जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है ना वो इसको इनिशिएट नहीं कर सकता। इनिशिएशन के लिए एक आरएनए सीक्वेंस चाहिए। अब आरएनए सीक्वेंस जो है ना उसको मैं इस पेंसिल से बनाता हूँ, एक स्पेसिफिक आरएनए सीक्वेंस होता है जो यहाँ पे मौजूद होता है, वो आरएनए जो सीक्वेंस होता है उसके जो ये अगर फाइव एंड है तो ये थ्री एंड होगा, थ्री एंड पे होता है ओ एच ग्रुप, क्या होता है ओ एच ग्रुप। ये O H group DNA polymerase three को चाहिए ताकि वो मजीद इसमें ऐड करता है न्यूक्लियोटाइड और इस तरह चेन आगे बढ़ती है, ठीक है। अगर उसको डीएनए पॉलीमरेज खुद अपना काम स्टार्ट नहीं कर सकता, उसको काम करने के लिए किसकी ज़रूरत चाहिए, प्राइमर की ज़रूरत चाहिए। और प्राइमर है क्या, एक आरएनए का सीक्वेंस है, यहाँ पे आरएनए का सीक्वेंस होता है। अब जब आरएनए का सीक्वेंस मौजूद होता है ना, उसके बाद डीएनए पॉलीमरेज अपना काम कर सकता है। डीएनए पॉलीमरेज क्या करेगा, इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप को यूज़ करके यहाँ पे क्या, अगर यहाँ पे जी है तो यहाँ पे सी अटैच करवा देगा, यहाँ पे अगर ए ए है तो यहाँ पे क्या करवा देगा, टी अटैच करवा देगा, ठीक है।
ये तो हमारे पास हो गया ऊपर वाले स्टैंड की बात। अब नीचे वाले स्टैंड में भी बिल्कुल यही चीज़ होती है, सेम चीज़, लेकिन उसकी थ्री टू फाइव डायरेक्शन ये है तो उसका स्टैंड इस तरह बनेगा। यहाँ हमारे पास अगर जी है तो यहाँ हमारे पास सी बनेगा, लेकिन उसमें भी सबसे पहले पहले प्राइमर आएगा, प्राइमर का सीक्वेंस होगा। यहाँ थ्री न्यूक्लियोटाइड तक अगर प्राइमर का सीक्वेंस है, ठीक है, प्राइमर पड़ा है, उसके आगे क्या होता है, जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है वो न्यूक्लियोटाइड उसके आगे अटैच कर सकता है। शुरू में वो पहला स्टेप में न्यूक्लियोटाइड अटैच नहीं कर सकता। वो देखेगा अगर यहाँ पे हमारे पास पड़ा है जी तो वो क्या अटैच कर देगा, यहाँ पे सी अटैच कर देगा। अगर उसके पास पड़ा है नीचे टी तो वो क्या इधर क्या अटैच करा देगा, ए अटैच करा देगा, ठीक है। और इस तरह ये क्या होगा, एक पूरा बैंड बन जाएगा, ठीक है। यहाँ जी है तो यहाँ पे सी बन जाएगा, यहाँ पे सी है तो यहाँ पे जी बन जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास होता है डीएनए पॉलीमरेज को किस तरह उसकी हेल्प चाहिए प्राइमर की, ताकि वो एलिगेशन कर सके। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप जो समझने वाला है वो ये है कि एक अगर ये जगह होती है, इससे जो एंड्स होते हैं, एक ये बबल बनी पड़ी, इस बबल के बबल को हम कहते हैं रेप्लिकेशन बबल। इसके जो एंड्स होते हैं ना उनको हम कहते हैं रेप्लिकेशन फोर्क। क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन फोर्क। अब ये हमारे पास रेप्लिकेशन फोर्क। अब वो स्टैंड जो रेप्लिकेशन फोर्क से अवे जा रहा है उसको हम कहते हैं लीडिंग स्टैंड। अब ये ऊपर वाला क्या है, रेप्लिकेशन फोर्क यहाँ पे पड़ा और इसके अपोजिट जा रहा है, तो ये हमारे पास कौन सा स्टैंड है, ये लीडिंग स्टैंड है, ऊपर वाला जो ऊपर बन रहा है लीडिंग स्टैंड, ठीक है। और ये स्टैंड देखो, ये इस तरफ से इस तरफ बन रहा है, मतलब ये टुवर्ड the replication fork बन रहा है। तो ये हमारे पास जो टुवर्ड the replication fork बनता है वो हमारे पास होता है लैगिंग स्टैंड। अब यहाँ तक तो हो गई ये कहानी। अब अब यहाँ तक यहाँ तक इतना सीक्वेंस था, हमने उससे दोनों ना इस ऊपर वाले सीक्वेंस को भी यूज़ करके कम्प्लीमेंट्री स्टैंड बना लिया, नीचे वाले को भी, ठीक है। अब जब ये सीक्वेंस बन जाता है मजीद ये बैंड खुलता है, मजीद बैंड खुलता है, तो मैं इसको मजीद खोल के दिखाता हूँ। अब इसको मैं ना इसको खोल के आपको दिखा देता हूँ कि आगे जो है मज़ीद जब खुलेगा तो ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ये पहले इतना सा था अब इतना हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया, ठीक है। अब ये वाले एंड आगे वही इस तरह। अच्छा देखो यहाँ पे हमारे पास पड़ा था जी, कोई भी सीक्वेंस सी ए, यहाँ तक हमारे पास पहले स्टैंड बन गया था इसके नीचे। अब यहाँ भी इसी तरह मैं बना देता हूँ। अच्छा या यहाँ पे आपने एक बात नोट करनी है, वो क्या बात नोट करनी है कि प्राइमर मौजूद था यहाँ पे, मैं कहता हूँ इस दो सीक्वेंस पे प्राइमर मौजूद था, ठीक है। प्राइमर ऐसे करके यहाँ पे मौजूद था और इससे नया आगे स्टैंड बना था, ठीक है। प्राइमर जो था उससे आगे स्टैंड किसने बनाया था, डीएनए पॉलीमरेज थ्री ने बनाया था, ठीक है। अच्छा यहाँ से हमारे पास डीएनए पॉलीमरेज थ्री ने यहाँ पे क्या बना दिया, एक यहाँ तक स्टैंड बना दिया था, ठीक है। ये वाला स्टेप यहाँ तक हमने कर लिए थे, ये नया स्टैंड खुला तो ये दो नए बॉन्ड आ गए, ठीक है। अब क्या होता है हमारे पास, नीचे भी इसी तरह प्राइमर यहाँ पे मौजूद था, मैं कह देता हूँ ठीक है, और इससे आगे जो है ना इस तरह करके हमारे पास स्ट्रैंड बन गया था, ठीक है। अब यहाँ पे आपने एक बात को समझनी है, वो क्या कि ये जो जब ये ओपन होता है ना तो यहाँ से आगे डीएनए पॉलीमरेज वो जो लीडिंग स्ट्रैंड है उसमें तो इसी तरह आगे अटैच करता रहता है, क्या इस तरह न्यूक्लियोटाइड अटैच करता रहेगा तो एक पूरा हमारे पास एक चेन बन जाएगी। लेकिन जो नीचे लैगिंग स्ट्रैंड होता है उसमें मसला होता है, क्यों? क्योंकि लैगिंग स्ट्रैंड इस डायरेक्शन में चल रहा था, ये देखो इस डायरेक्शन में चल रहा था, ठीक है, तो यहाँ तक तो वो मतलब मैंने स्ट्रैंड को यहाँ से खोला आगे, ठीक है, यहाँ तक तो वो पहले बनना पड़ा था, ठीक है। मसला ये है कि हमने आगे इस तरफ बनाना है, यहाँ से स्ट्रैंड ये खुला तो ये गैप किस तरह फिल होगा, ठीक है। अब देखो ये जो है इस डायरेक्शन में चल सकता है, इस डायरेक्शन में तो चल नहीं सकता क्योंकि ये हमारे पास थ्री है, ये फाइव एंड है, तो हमारे पास ये five to three end direction में ये बन रहा है, ठीक है। लेकिन इस डायरेक्शन में हमने इसको अगर बनाना है तो यहाँ पे हमें एक क्या चाहिए कि नया प्राइमर चाहिए, क्या चाहिए, एक नया प्राइमर चाहिए जो कि फिर क्या करेगा, यहाँ से एक नया चेन बनाएगा। यही फ़र्क है लीडिंग स्ट्रैंड में और लैगिंग स्ट्रैंड में। मतलब मीन जो लीडिंग स्ट्रैंड है वो कंटिन्यूसली बनता रहता है, लेकिन जब लैगिंग स्ट्रैंड क्या होता है, एक नया टर्न जब खुलती है ना तो एक नया प्राइमर लगता है और जब नया प्राइमर लग जाता है दोबारा इस डायरेक्शन में चलता है। इसकी वजह क्या है कि जो लीडिंग स्ट्रैंड है वो तो इस डायरेक्शन में चलता है और लैगिंग स्ट्रैंड इस डायरेक्शन में चलता है, ठीक है। जब इस डायरेक्शन में यहाँ तक वो बन गया था, एक नया मैंने सेगमेंट यहाँ पे खोला तो यहाँ से इस डायरेक्शन में तो चल नहीं सकता, इसलिए मैं यहाँ पे एक नया प्राइमर लगाऊंगा ताकि दोबारा इस डायरेक्शन में चले। अब ये हमारे पास होता है। लेकिन यहाँ पे एक बात आपने समझनी है, जब हम ये चेन ओपन करते हैं ना तो हमारे पास क्या होता है, अब ये देखिए एक चीज़ आपने समझनी है, यहाँ मैं इस चेन को इस तरफ लेके आ रहा हूँ तो ये देखो इस डायरेक्शन में जो है ये जो कर्व थी वो ज़्यादा गहरी हो गई और ये जगह ढीली हो गई है। मतलब जिस तरफ रेप्लिकेशन फोर्क जाएगा, अगर मैं इसको इस तरफ ले जाता हूँ तो ये जगह पीछे वाली ढीली हो जाएगी और जिस डायरेक्शन में रेप्लिकेशन फोर्क चल रहा है वो उनमें टर्न में इजाफा हो रहा है। इससे हम कहते हैं सुपर कॉइल। मतलब अगर मैं कहता हूँ रेप्लिकेशन फोर्क इस डायरेक्शन में चल रहा है इस तरह, ठीक है, तो ये यहाँ पे सुपर कॉइल पैदा हो जाएंगी क्योंकि ये इस डायरेक्शन में आया और इसके पीछे वाली जो जगह है वो ढीली हो गई है। तो हम कहते हैं जिस तरफ रेप्लिकेशन मूव करता है वहाँ पे हेलिकेस जिस तरफ मूव कर रहा है और यहाँ पे ये टर्न खुल रही हैं, उससे आगे जो है ना स्ट्रैंड उसमें सुपर कॉइल्स क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, जिसे हम कहते हैं पॉजिटिव सुपर कॉइल्स, और इसके पीछे जगह ढीली हो जाती है उसे हम कहते हैं नेगेटिव सुपर कॉइल। अब इस पॉजिटिव देखो, अब ये देखो मैं इसको मजीद आगे नहीं कर सकता, ये मैं जितना भी जोर लगाऊं इसको आगे नहीं कर सकता, मतलब डीएनए हेलिकेज इसके आगे मूव नहीं कर सकेगा। ये देखो क्यों, क्योंकि इतनी ज़्यादा वो टर्म्स की सुपर कॉइल हो गई कि उसके आगे मूवमेंट को प्रिवेंट कर देते हैं। अब इस मसले को हल करने, क्योंकि हमें तो कंटिन्यूस इसको स्ट्रैंड को खोलते आएंगे, कंटिन्यूस हमने नया स्ट्रैंड बनाना है, इस मसले को हल करने के लिए यहाँ पे हमारे पास एक प्रोटीन होती है जिसे हम कहते हैं एंजाइम होता है टोपोआइसोमरेज। टोपोआइसोमरेज क्या करते हैं, इसके एक सेगमेंट, इसको छोड़ दो, अब ये क्या करते हैं, इसको पकड़ो यहाँ से, ये क्या करते हैं कि एक स्टैंड को ना यहाँ से कट लगा देते हैं। टोपोआइसोमरेज क्या करते हैं, पहले एक स्टैंड को कट लगाते हैं। अगर मैं इसको कट लगाता हूँ यहाँ पे तो इसको छोड़ दूंगा, ये देखो अब क्या होता है। ये जैसे मैंने छोड़ा तो इसकी टर्न जो है ये खुद ब खुद खुलने लग जाएगी। अब ये देखो दो मिनट, इसको ज़्यादा सुपर कॉइल करूँगा तो फिर आपको समझ आएगी। ये देखें यहाँ पे उसने टोपोआइसोमरेज ने क्या किया, यहाँ पे कट किया। जब कट एक दो स्टैंड थे उनमें से एक को कट किए यहाँ से, तो जब उसको छोड़ेंगे तो ये देखो ये खुद ब खुद खुलते जाएंगे, ठीक है, वो टर्न खुलती जाएंगी, जिससे सुपर कॉइल जो आएंगे वो ढीली होती जाएंगी और ख़त्म होती जाएंगे। जब एक हद तक वो ख़त्म होती जाएंगी ना, उसके बाद यही टोपोआइसोमरेज इसको इनको दोबारा जोड़ भी देता है। मतलब पहले वो कट लगाता है जिसकी वजह से वो इस तरह ढीली होती जाएंगी, ठीक है, जब वो बिल्कुल ढीली होती जाएंगी उनको दोबारा जोड़ भी देता है टोपोआइसोमरेज। तो टोपोआइसोमरेज क्या करता है, सुपर कॉइलिंग को इस तरह प्रिवेंट करता है। अब अगली बात समझने वाली ये है कि ये हमारे पास जो बना पड़ा था स्टैंड, इसको इसमें हमारे पास क्या होते हैं, जो लीडिंग स्टैंड है उसमें सिर्फ एक प्राइमर यूज़ हुआ, ठीक है, और उससे आगे सारा इस तरह करके ना स्टैंड बन गया। किसने बनाया, डीएनए पॉलीमरेज थ्री ने इस तरह स्टैंड बने। लेकिन जो लैगिंग स्टैंड है उसमें हर जगह पे बार बार क्या आ रहे हैं, प्राइमर आ रहे हैं। जब नई कॉइलिंग होती, नई आप कॉइलिंग को ओपन करते हो, एक फिर नए प्राइमर की ज़रूरत बनती है। ये इसी स्ट्रक्चर को मैं ना दोबारा बना रहा हूँ, ठीक है, और इस डायरेक्शन में ये चलता है। अब प्राइमर को मैंने शुरू में बताया कि प्राइमर क्या होते हैं, आरएनए के सीक्वेंस होते हैं। ये हमारे पास दो स्टैंड आ गए। अब यहाँ से हमें डीएनए में तो आरएनए के सीक्वेंस चाहिए नहीं है, ठीक है, तो हमने क्या करना है, इन प्राइमर को क्या करना, इन प्राइमर को रिमूव करना है। ऊपर लीडिंग स्टैंड में तो बिल्कुल आसान है, एक ही प्राइमर है, उसको यहाँ से क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे तो हमारे पास स्टैंड बच जाएगा, ठीक है। अब इस आरएनए को जो रिमूव करने के लिए एंजाइम होता है ना, वो हमारे पास होता है polymerase one, DNA polymerase one. DNA polymerase देखो थ्री जो था वो सारे इस तरह स्टैंड बना रहा था। अब डीएनए पॉलीमरेज वन आया, उसने क्या कर दिया, इसको यहाँ से रिमूव कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे जब ये रिमूव हो जाएगा तो खाली गैप बन जाएगा, इस गैप को फिल भी ये डीएनए पॉलीमरेज कर दिया। देखो यहाँ से ये जब निकल जाएंगे तो ये सीक्वेंस इस तरह बच जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये दो यहाँ से निकल गए तो यहाँ पे खाली गैप बच गया। इस गैप को फिल भी कौन करता है, डीएनए पॉलीमरेज वन करता है। इस तरह एक पूरा हमारे पास क्या आ जाएगी, चेन बन जाएगी। ये तो होगी लीडिंग स्टैंड के बाद। अब जो ये नीचे लैगिंग स्टैंड बनना पड़ा था, अब इसकी क्या कहानी होती है, इसमें हम देखो यहाँ पे दरमियान में दो पड़े थे, फिर एंड पे दो पड़े थे, ये मैंने सिर्फ दो जगह पे बनाया। इस लीडिंग स्टैंड के हर जगह इस तरह सेगमेंट सेगमेंट पड़ने पड़े होंगे प्राइमर के, ठीक है। अब क्या होता है उसके नीचे ये इस तरह बॉक्सेस पड़े हैं, ठीक है। अब यहाँ से मैंने डीएनए पॉलीमरेज वन के ज़रिए इनको जब निकालेंगे, ठीक है, तो इनका गैप इस तरह बन जाएगा। ये देखो ये तीन तो इसी तरह पड़े थे, ये दो भी इसी तरह पड़े हैं, और यहाँ पे इसकी जगह ये गैप आ जाएगा और इसकी जगह ये गैप आ जाएगा, ठीक है। अब इस गैप को जो है फिल करने के लिए डीएनए पॉलीमरेज वन दोबारा आता है और यहाँ पे क्या कर देता है, नए न्यूक्लियोटाइड अटैच कर। अब ये जो पुराने न्यूक्लियोटाइड थे उनके दरमियान में तो बॉन्डिंग मौजूद थी, जो नए न्यूक्लियोटाइड हैं उनके दरमियान बॉन्डिंग जो है ना कौन बनाता है हमारे पास, ये जो नई बॉन्डिंग बनेगी, ये नई बॉन्डिंग हमारे पास कौन बनाता है, लाइगेज एंजाइम। मतलब डीएनए पॉलीमरेज ने दो को, ये दो को यहाँ से निकाला, जो गैप बनाया उस गैप को फिल भी डीएनए पॉलीमरेज वन ने किया, फिर वो जो नए दो न्यूक्लियोटाइड आए उनको आपस में दूसरे चेन के साथ कनेक्ट कौन करता है, लाइगेज एंजाइम। लाइगेज क्या करता है, इनको आपस में कनेक्ट कर देता है, ठीक है। अब यहाँ पे इन जो ये आरएनए के आरएनए के पॉलीमर से ये छोटे छोटे सीक्वेंस बने थे, जैसे ये आरएनए का पॉलीमर था उससे ये सीक्वेंस बना, ये आरएनए का पॉलीमर आरएनए का मतलब प्राइमर का सीक्वेंस था उससे ये हमारे पास डीएनए का सीक्वेंस बना, इनको हम कहते हैं ओकाजाकी फ्रैगमेंट। तो लाइगेज क्या कहता है, ओकाजाकी फ्रैगमेंट को आपस में क्या करते हैं, ज्वाइन कर देते हैं। ये हमारे पास थी इनलोंगेशन, ठीक है, इनिशिएशन भी होगी, इनलोंगेशन भी होगी। आखिर में टर्मिनेशन के बारे में कुछ भी इतना खास नहीं लिखा, बुक में सिर्फ ये दो लाइनें लिखी हुई हैं कि जो टर्मिनेशन होती है ई कोलाई में वो मीडिएटेड मतलब वो कंट्रोल किससे होती है, एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है बाइंडिंग प्रोटीन टूस का, जिसे हम कहते हैं टूस से क्या बनता है, टर्मिनस यूटिलाइजिंग सब्सटेंस। वो जब वो सीक्वेंस जब आ जाता है ना, रेप्लिकेशन होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है, स्पेसिफिक जब सीक्वेंस आता है वहाँ पे टर्मिनेशन क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। इसको अगर मैं थोड़ा सा एलिबरेट कर दूँ इस पॉइंट को, क्या होता है कि हमारे पास अगर ये डीएनए का सीक्वेंस पड़ा है, ठीक है, ये जो एक स्पेसिफिक सीक्वेंस है इस तक जब ये ऊपर से बनता बनता आएगा स्टैंड, यहाँ से इस तरह बनेगा, ये इस तरह बना, इस तरह बना, जब डीएनए पॉलीमरेज थ्री यहाँ तक पहुँचेगा वो पढ़ेगा इस सीक्वेंस को। मिसाल के तौर पर यहाँ पे सीक्वेंस है जी जी जी, वो इस सीक्वेंस को पढ़ेगा कि ट्रिपल जी पढ़ा है, उसे समझ आ जाएगी ये जो सीक्वेंस है ना ये क्या है, टर्मिनल सीक्वेंस है। तो ये यहाँ पे क्या कर देगा, जो डीएनए की पॉलीमरेशन है या रिप्लिकेशन उसको यहाँ पे ख़त्म कर देगा। ये हमारे पास था डीएनए की रिप्लिकेशन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें। Thank you.